भारत की वैदिक संस्कृति विश्व के कोने कोने में फैली हुई थी, जिसके प्रमाण आज भी अनेकों देशों में पर्याप्त रूप में मिलते हैं। मूल रूप में भू भुव स्व तीनों शक्तियां ओम की ही शक्ति होने के संकेत मिलते हैं। इन्हें ब्रह्मा, विष्णु, महेश के नाम से भी जाना जाता है। कालांतर में अज्ञान के फैलने पर लोगों ने ब्रह्मा, विष्णु, महेश नाम के देवताओं की मूर्तियां बनाना आरंभ कर दिया। लोगों ने उनकी आकृति भी मनुष्य जैसी बनानी आरंभ कर दी। अर्थ का अनर्थ होने लगा। विदेशों में जाकर हमारे लोगों ने अनेकों मंदिरों का निर्माण किया और वहां पर आत्मिक शांति प्राप्त करने के लिए ऐसा परिवेश सृजित किया जिसमें मोक्ष की प्राप्ति करने में व्यक्ति को सहायता मिलती थी। शिव का ऐसा ही एक बहुत सुंदर और प्राचीन मंदिर इंडोनेशिया के जावा में है। नौवीं शताब्दी में बना भगवान शिव का यह मंदिर prambanan मंदिर के नाम से जाना जाता है। शहर से लगभग 17 किलोमीटर की दूरी पर स्थित यह मंदिर बहुत सुंदर और प्राचीन है। इसे देखकर सहज ही अनुमान लगाया जा सकता है कि हमारे पूर्वजों को स्थापत्य कला का कितना अच्छा ज्ञान था। जिन इतिहासकारों ने मुगलों की स्थापत्य कला को भारत पर यह कहकर थोपने का प्रयास किया कि भारत में स्थापत्य कला में मुगलों से बहुत कुछ सीखा है, उनकी कलई खोलने के लिए यह मंदिर और इसके समकालीन अन्य मंदिर बहुत कुछ स्थिति स्पष्ट कर सकते हैं। इस मंदिर में भगवान शिव के साथ दुर्गा देवी की मूर्ति भी स्थापित है। कहा जाता है कि एक समय पर जावा का प्रबु बका नाम का एक दैत्य राजा था। उसकी।
मंदिर बने हुए हैं। हंस, गरुड़ और नंदी के भी अपने वैज्ञानिक और बुद्धि संगत अर्थ हैं। prambanan मंदिर स्थित शिव मंदिर बहुत बड़ा और सुंदर है। यह मंदिर तीनों देवों के मंदिरों में से मध्य में है। prambanan मंदिर की सुंदरता और बनावट देखने योग्य है। मंदिर की दीवारों पर हिंदू महाकाव्य रामायण के चित्र भी बने हुए हैं।